के सानिते में जाते हैं मैं माताजी को यहां से प्रणाम करता हूँ मुझे हमेशा आपका स्ने मिला है आपके आशिरवाद मिले हैं लेकिन स्वच्च भारत भियान को आपने हर प्रकार से नई ताक दिए आज मेरा सोभाग्य है कि आपने समय निकाला है और यह सितंबर महिना आपके जन्मतिधी का भी महना है और इसलिए मैं इसके लिए भी आपको प्रणाम करते हुए आपके आशिरवाद की कामना करता हूँ श्चप्षबया रुष्ण यह स्वादते लोड़ ब प्रद अप्रणाप्यों फिक्टोर् मेश्यम फौरोध तेले है औरो जनेगडे जन्मत्स प्रगृत संप्रेट्षिन, अगुवलने परिस्टिर वृत्ति, सुधित्त, जलसंप्रण, तुडंगी गारियंगेंगेंगें। जासी काम के चाहतो लाएखन छूष्वेन, चाहतो है, जलसंप्र और मैंनुत जलसंप्रण, मैंनुत, अपर ब ढमीतूरा जुख्रूण, तुडंगेंगेंगें। अधुम्हानथ्टिने कारियम मात्रमला, स्रीट वर सुरिष्चेट गार्य कुडियाएब अधुट्योंड ग्रयमंगे भारतेल्ट पारतेल्ले फारतेल्ले, भारतेल्ले, तेथ्थेट्ट्टुन्द, अवड़ेल्लां स्वजालंगे बणि, अम्तरस्रीगंवे कुछ परती देशता मुण खजे में ब्लास्टिक ुंड सब भेषबक अपर है। अच्छित में थे एक्र चुम्प्कानी एक्राम त समत्यूदी भीरेवेयर उन्ना अवियरू भीपी कुम्पी जन्ने, वेर्न आईणाइरू भीप गोंची अच्छित वेंदेमाक्त अची। कि दिस देड़ एंगा मुणनुरु भीप वेक्प वेस्टों थे चुट अगामुके बैशेखे थे जबूदाएनु थे एंगावार्सट ग्रावार्स सकते कि जुट्फेट एज जुट पट्चे का घंट। सबते हैं घर्वन तो थोड़ मत deficते हैं लावार्नास कोते हैं ables बेसे थोर्चेप में सब्स्क्तरा कुट्व मίन्स मुझत oldest कोछ Humano भी को हमारी न में घत्ता है । 지갔 सब्सक्वाईद न हो प्रदानमंत्रीजी, नमस्कार, सबसे पहले तो अम्मा आपको स्वच्च भारत के महत्वपूर्ण विशेको, दैनन्दिक वार्तालाप में अक्रस्थान पर उठानी केलिए बदाई देना चाहिए आपके इस आवान ने प्रत्येक नागरिक के दिल को छू लिया है और इस अभ्यान को देश के हर एक विक्ति से अपूर्व समर्तन मिला है माता अमर्तन मिलाप प्रकृति के रक्षन, स्वच्चता, स्वास्षा तथा जल्सन रक्षन से संबंदित, जागरुकता अभ्यान चलाने और परियोजनाय लागू करने की दिशा में प्रतिबत एवं सक्रिय रहा है इसी वर्ष 1700 अभ्यान मट के और से चलाये जा चुके हैं माता अमर्तन मिलाप ने भी स्वच भारत कोश में 100 करोट रुपयों का योगदान भी दिया है गाओं में महिलाओं को शोचालेओं के अभाव के कारण बहुत समस्या होती है ये केवल उनकी मर्यादा का ही नहीं बलकि सुरक्षा का विशय भी है कई कई वर्ष पहले की एक घटना अमा को याद आती है अमा को एक घर में पूजा के लिए आमंतरित किया गया था वहां पहुँचने पर पता चला कि उस घर में शोचाले नहीं था और महिलाओं को शोच के लिए खुले में जाना पड़ता था उस दिन अमा को दुपेर से रात होने तक अपने पर नियंतरन रखना पड़ा अमा जानती है कि उसकी पीडा कितनी है मट ने पूरे भारत में 101 गाओं को गोद लिया है हमने इन गाओं में न केवल शोचालियों का निर्मान किया है बलकि उन गाओं की महिलाओं को शोचालियों का निर्मान करना भी सिखाया है इससे उन्हें आजेविका कमाने और आत्म निर्बर होने में सहायता मिली है इन गाओं में हम लगातार महिला सशक्ति करण के कारिक्रम चला रहे हैं केवल केरल राजसे प्राप 80,000 आवेदन पत्रों में से मट 15,000 शवचालियों का निर्मान पहले ही कर चुका है और अब भी कारिय अच्छी गती से चालू है केवल वेस्ट मैनेजमेंट सीखना ही हमारे लिए परियाब नहीं हमें ये भी सीखना होगा कि क्या करें कि वेस्ट का उत्पादन ही न हो अमा यहां एक उदारन देना चाहेंगे सैनेटरी पैड्स में जो सामगरी इस्तमाल की जाती है वो बायो डीग्रेडबल नहीं होती और हम जानते हैं कि वेस्ट में कभी कबार 45 प्रतिशर तक वेस्ट इन सैनेटरी पैड्स के होते हैं हमारा मट सूती कपड़े में लपटे केले के फाइबर से सवक्यम पैड्स बनाने में सफल रहा है इन पैड्स को बार बार इस्तमाल किया जा सकता है और इसमें उप्यो किये गए पदार्थ बायो डीग्रेडबल है गाओ की महिलाओं के लिए ये पैड बनाने का काम उनकी आय का साधन भी बन गया है केरल राज्य त्रिवेंदरम से कासर गोड कासर गोड तक लगबख 600 किलोमेटर के शेत्र में फैला हुआ है अमा की योजना थी कि हाइवे और मुख्यमार्गों पर दो किलोमेटर की दूरी पर एक वेस कलेक्शन सेंटर हो उनकी योजना अनुसा स्वेम सेवक हफते में दो बार साइकल पर जाकर इन कलेक्शन सेंटरों से कच्रा उठा कर ले आएंगे इसी बहाने उन स्वेम सेवकों का व्यायाम भी हो जाएगा इस काम के लिए हमने 6,000 कच्रे के डबों और 4,000 साइकलों का ओरर भी दे दिया था इन स्वेम सेवकों को इस प्रखार में लिए वे अपने इलाकों में सब्जिया उगानी के लिए कर सकते थे कुछ घंटे काम करने के लिए इन लोगों को एक हजार रुपे प्रतिसप्ता वेतन भी मिलता इस प्रकार से यह ग्रूप दो-दो किलोमीटर की देखबाल करते और साहरा राज्चे साफ सुत्रा रहता किन्तों चुकि हाइवे पी-ड़ल्योडी विभाग का अधिकार शेत्र होते हैं इसलिए हम इस योजना को कार्या दिर्थ नहीं कर पाए अमा कहती हैं डाइबेटीस के रोगी यदि दवाएं ले वहिना में एक या दो बार स्वचता अभ्यान चला कर अपने आसपास के दो किलोमीटर तक की इलाके को साफ सुत्रा रखने की जिम्यदारी रखे रिसर्च के मार्ग पर भी आश्रम के और से बहुत कुछ मिला है मट की और से रिसर्च भी चलाया जा रहा है कि किस प्रकार मच्छरों में जीन इंजेक्ट करने से डेंगी मलेरिया जैसे बिमारियों को पूर्ण तरह से समाग कर दिया जाए देश अंत में देश भर में जा कि तरी माता जी को परनाम करता हूँ और मैं है कि भाता अमृतानन महीह जी ने आज समय निकाला अशुरवाद भी दिये और इस पवित्र कारें में आपने नई ताकत दी है इसके लिए मैं आपका बहुत आभारी हूं और इस पवित्र लक्यों को पाने में आपका आशिरवात हमारी बहुत बड़ी ताकत है देश के गरीब जरुरतमन्द के लिए आप हमेशा उमीद और रोसनी की किरन रही है और मुझे तो आपने बहुत स्ने दिया है कच्छ में भूकम से लमज लेकर के आज तक जब भी सेवा का काम रहा आप हमेशा दो कदम आगे बढ़कर के आगे आई है मेरे भीतर गरीबों की सेवा का भाव और मजबूत करने में आपका बहुत बड़ा योगदान रहा है मुझे विश्वाद है कि स्वचता ही सेवा के प्रती जो आपने अपना आशिर्वात दिया है अपने धन दिया है अपने समय दिया है आपके कैरकरताओं को लगाया है आपने पुरे मिशन को एक नई गति दी है नई उर्जा दी है आपने सौचाले के निर्मान के लिए जो बहनों को मिस्त्री का काम शिकाने का अभियान चलाया है वो सच मुच में Human Dipsource Development, Skill Development का एक बहुत बड़ा काम है बहने और बेटियां स्वच्छता की दूद तो पहले से ही थे अब आपने स्कील और ससक्त करण को भी इससे जोड़ा है